राधे राधे मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत ही बढ़िया होगे, खुश होगे, मज़े में होगे, अपनी लाइफ को एंजॉय भी कर रहे होगे। मैं भी बिल्कुल ही ठीक हूँ। आज मैं एक हफ़्ते बाद व्लॉग्स जो है वो शूट कर रही हूँ। पिछली बार भी शायद मैंने बुधवार को ही शूट किया था और आज भी बुधवार है, तारीख है आज पंद्रह जून। तो अभी बज रहे हैं सुबह के छः और छः बजे से ही इतनी तेज़ धूप हो जाती है ना कि मैं मतलब क्या ही बताऊँ। सुबह मतलब इन ये ऑफिस गए हैं, मतलब अभी नहीं गए हैं, अभी ये वॉइस ओवर तो मैं बाद में कर रही हूँ। तो ये ये जब मैंने वीडियो शूट की थी तब तक मैंने इनके ऑफिस के लिए जो है ब्रेकफास्ट और लंच वगैरह सब मैंने बना लिया था। तो उसके बाद में जो है बर्तन काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं सुबह के, तो मैं उन्हें फटाफट से क्लीन कर दूँगी क्योंकि सिंक भरी हुई दिखे ना तो ऐसा लगता है चाहे पूरा ही काम हो गया हो, लेकिन फिर भी ऐसा लगता है कि जाने कितना ज़्यादा काम फैला हुआ है। तो आज मैं आप सभी के साथ यही शेयर कर रही हूँ कि मैं मॉर्निंग में जो अपना काम है उसको कैसे ख़त्म करती हूँ। देखिए, थोड़ा-थोड़ा भी काम हम रोज़ाना करते हैं, क्लीनिंग कर लेते हैं ना, तो उससे घर बहुत ही साफ़ सुथरा रहता है। अगर हम ये सोचें कि भाई एक ही हफ्ते में एक ही दिन निकालेंगे और उसी दिन सारा घर चमका डालेंगे, तो उससे क्या है घर इतना ज़्यादा साफ़ नहीं हो पाता है। तो और थकान भी बहुत ज़्यादा हो जाती है क्योंकि पूरा दिन हो जाता है। तो मैं तो बस यही करती हूँ, जो काम मेरी नज़र में आ जाता है मैं उसको साथ के साथ कर लेती हूँ। और ये जो कढ़ाई है छोटी सी, इसमें मैंने निकाला था घी। तो निक-, घी निकालने के बाद आप सभी को पता है थोड़ा बहुत जो है लग जाता है, तो उसको साफ़ करने में थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन साफ़ हो गया था। उसके बाद में मैं गैस को अच्छे से क्लीन कर लूँगी ताकि जो भी आटा वगैरह थोड़ा बहुत फैलता है वो सभी साफ़ हो जाए। गैस को मैं हमेशा ही क्लीन करती हूँ, चाहे थोड़ा सा भी काम क्यों ना करूँ, उसके बाद मैं गैस ज़रूर साफ़ करती हूँ, क्योंकि किचन गंदी रहे ना, मेरा बिल्कुल भी काम करने का फिर मन नहीं लगता है। और ऐसा मेरे साथ नहीं, मुझे लगता है हर एक housewife के साथ होता ही होगा। तो सबसे पहले मैं जो है रसोई को ही साफ़ कर रही हूँ, फिर घर में आगे और सारे काम करूँगी। तो बनी रहिएगा वीडियो में, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और आप सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आप पहली बार देख रहे हैं मेरी वीडियोस तो। और सब्सक्राइब बटन के बगल में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक कर दें, ये बिल्कुल ही फ्री होता है, इसमें आपका कोई भी पैसा नहीं लगेगा। इससे क्या होगा, मैं जब भी कोई भी नई वीडियो डालूंगी तो उसकी नोटिफिकेशन आपके सबसे पहले मिल पाएगी। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर देना, शेयर करना, मुझे आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है, प्लीज़ सपोर्ट करना।
तो गैस को साफ़ करने के बाद मैं स्लेब को भी अच्छे से क्लीन कर दूँगी गीले कपड़े से। उसके बाद में मैं सारे स्विचों को साफ़ कर देती हूँ। देखिए ऐसा होता है ना कि हम हफ्ते में ही ये साफ़ करेंगे या पंद्रह दिन में ही साफ़ करेंगे, तो मेरे साथ ऐसा नहीं होता। मैं जब भी स्लिप को साफ़ करती हूँ ना, हल्का सा हाथ में मार देती हूँ स्विच वगैरह पर भी, तो ये एकदम साफ़ रहते हैं। क्योंकि यहाँ पर रखा है इस वाले स्विच के पास मेरा इंडक्शन, तो फिर यहाँ पर भी सब्ज़ी वगैरह बनाती हूँ तो वो तेल थोड़ा बहुत जैसे भाप के साथ उड़ता है तो यहाँ पर जमा हो जाता है। तो अगर मैं इसको छोड़ दूँ हफ्ते के लिए तो बहुत ही गंदा हो जाएगा, जो कि मेरे को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो बिल्कुल साफ़ रहते हैं तो अच्छे लगते हैं। और जो दूसरा स्विच है उधर जो है गैस रखी है, वहाँ पे कुछ भी काम करती हूँ तो वो वहाँ से भी गंदा होता है, तो इसीलिए। और इसी का नहीं, मैं पूरे घर का ऐसे ही करती हूँ कि बस अगर आप हमेशा ही साफ़ करते रहते हो तो ज़्यादा गंदे होते नहीं, बस हल्का सा हाथ मार दो तो क्लीन हो जाते हैं। तो जो है मेरी किचन में तीनों साइड जो है स्लिप हैं, तो पहले मैंने गैस वाली साइड से की थी, फिर अब मैं यहाँ से कर रही हूँ। अच्छा, तीनों साइड स्लिप होती है ना, उसका ये फ़ायदा होता है कि आपको अच्छा खासा स्पेस मिल जाता है। तो देखिए ये वाली स्लिप है ना मेरी काफ़ी खाली पड़ी रहती है, तो इससे काफ़ी स्पेस मिल जाता है। फिर मैं टाइल्स को भी रोज़ाना ही क्लीन करती हूँ, क्योंकि जैसे कि मैंने बताया हम सब्जी वगैरह बनाते हैं तो तड़का वगैरह उड़ता है तो वो गंदी हो जाती है। और आप मेरी टाइल्स देख सकते हैं, गैस के पास वाली टाइल्स बहुत से लोगों की गंदी मिलती है, मेरी बिल्कुल भी नहीं मिलेंगी क्योंकि मैं हमेशा इनको साफ़ करती हूँ। तो बस पाँच मिनट भी नहीं लगते हैं और इससे क्या होता है किचन हमारी अच्छी पड़ी रहती है बस। और किचन अच्छी पड़ी रहती है तो मुझे तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो बस फिर मैं ये वाले स्विच भी साफ़ कर लूँगी। और यहाँ पर जो स्लिप है इस पर मेरी गैस रखी है, तो और ऐसा होता है ना किचन में सिर्फ दो साइड ही स्लिप होती है तो उससे मतलब घिस-पिस बहुत ज़्यादा हो जाती है, इधर सामान रखें उधर सामान रखें, आधे में तो गैस ही हो जाती है, आधे में फिर बर्तन हो जाते हैं, तो ये वाली चीज़ हो जाती है। तो इसमें मुझे स्पेस अच्छा खासा मिल जाता है, चीज़ें ज़्यादा फैलती भी नहीं है और जो है बहुत ज़्यादा भरी भरी भी किचन नहीं लगती है। तो ये वाले स्विच भी मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है और स्लिप वगैरह मेरी साफ़ हो चुकी है। अब मैं आरओ को भी साफ़ कर लूँगी। जैसे कि मैंने बताया मैं साफ़ करती रहती हूँ तो बहुत ज़्यादा गंदा होता नहीं है, सिर्फ थोड़ा सा टाइम लगता है। गीले से कपड़े से पोंछ रही हूँ मैं, क्योंकि ये जो टोंटी होती है इसमें भी थोड़ा बहुत कचरा हो जाता है, जैसे हमने गंदे हाथों से छू लिया या कुछ भी सही। देखिए गंदा होने को तो सारी चीज़ें ही हो जाती हैं और साफ़ हमें ही करना होता है, तो फिर क्यों ना अपने टाइम टेबल को ऐसे सेट करें कि मतलब चीज़ें जो हैं साफ़ रहें, हमें हफ्ते भर का इंतज़ार ना करना पड़े। उसके बाद में मैं इस स्विच को भी साफ़ कर दूँगी। और अगर इसको मैं सूखे कपड़े से ही कर रही हूँ, गीले कपड़े से कभी भी नहीं करना चाहिए जो बिजली के स्विच होते हैं, ये मैं पहले बता दे रही हूँ। तो इसके तार वगैरह को भी सबको साफ़ कर लूँगी, क्योंकि जैसे मतलब यहाँ पे जाले बहुत होते हैं तो तारों से भी, प्लग से भी जाले लग जाते हैं। उसके बाद मैं तुलसी पर तो मैं सुबह जब नहा करके पूजा वगैरह करती हूँ तभी तुलसी में पानी डाल देती हूँ। अभी ये एलोवेरा का जो प्लांट है इसमें मैं पानी डालूँगी। और धूप आप देख ही सकते हैं काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है। अभी बज रहे हैं पौने सात, तो पौने सात बजे मैं लगा रही हूँ झाड़ू। और आप देख सकते हैं बाहर से धूप कितनी तेज़ आ रही है। तो फटाफट मैं झाड़ू लगा लूँगी पूरे घर में। और ये मैं सिर्फ आपको छः से आठ बजे तक का ही जो वीडियो है यही दिखा रही हूँ। इसमें मैं अपने इतने कामों को निपटा लेती हूँ, कोशिश करती हूँ मैं मॉर्निंग में ही सारे कामों को निपटा सकूँ, क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा है, मतलब ऐसा लगता है कि शायद कभी इतनी गर्मी पड़ी ही नहीं है। पहले तो भी बारिश वगैरह हो जाती थी तो थोड़ा मौसम ठंडा हो जाता था, लेकिन इस बार तो बारिश पड़ने का नाम ही नहीं ले रही है, तो गर्मी जो है बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। अगर दोपहर में तो और भी ज़्यादा गर्मी होती है, धूप होती है, तो इतने में तो काम करने का मन नहीं करता है, पसीनों में करते रहो दिन भर। तो मैं कोशिश करती हूँ मॉर्निंग में ही जितना मेरा काम ख़त्म हो सकता है कर लूँ, और फिर कम से कम पंखे में <laughs> आराम से बैठ तो सकूँ दोपहर को। उसके बाद में मैं आ गई हूँ बेडरूम में, फिर मैं सारे बिस्तर वगैरह को भी अच्छे से झाड़ लूँगी। और <coughs> मैं ना बेडशीट को हटा करके इसीलिए नहीं कर रही हूँ क्योंकि ये बेडशीट एक बार हट जाए तो मुझसे लगती नहीं है, और इसको लगाना ही बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है क्योंकि ये रेलिंगों के बीच में फंसी होती है, तो इसीलिए। और वैसे भी ये ज़्यादा ख़राब होती नहीं है तो इसको मैं ऐसे ही झाड़ लेती हूँ, सिर्फ धोना होता है सिर्फ मैं तभी इसको हटाती हूँ। और इसके लिए सिर्फ दो बेडशीट हैं, एक तो ये वाली बेडशीट इस पर आती है और एक वाइट कलर की जो इसकी परमानेंट बनी हुई है, इसी के लिए सिली हुई है इसके गद्दों के लिए, वो इस पर आती है। तो यही दो आती हैं, और जो नॉर्मल बेडों की होती हैं वो इस पर नहीं आ पाती हैं। उसके बाद में मैं झाड़ू लगा लूँगी, जैसे कि मैंने भगवान वाले कमरे में, किचन में और सारे मतलब घर में लगा ही लिया, सबसे लास्ट में फिर मैं इस वाले रूम में लगा लूँगी। तो ज़्यादा गंदा होता नहीं है मेरा घर, मतलब ये रूम वगैरह इतने गंदे नहीं होते हैं, बस ड्राइंग रूम और किचन सबसे ज़्यादा गंदा होता है, क्योंकि ड्राइंग रूम इसीलिए क्योंकि दरवाजे खिड़कियाँ खोल देती हूँ तो धूल मिट्टी आती है, और किचन में तो हम लोग काम करते हैं तो कुछ ना कुछ गिरता रहता है। तो झाड़ू लगाने के बाद में मैंने फटाफट से लगा लिया था पोंछा। पोंछा लगाने के बाद में मैंने मैं धोऊंगी कपड़ों को। अच्छा, पोंछा लगाने से पहले क्या है, मैं सर्फ में गला करके चली गई थी, इनको गला दो ना तो मैं ऐसे ही धोती हूँ, गला दो तो मतलब थोड़ा सा ब्रश मारो और कपड़े जो हैं वो बिल्कुल ही साफ़ हो जाते हैं। तो और मेरे साथ ये भी है कि मैं अगर सर्फ़ यूज़ करती हूँ तो साबुन नहीं यूज़ करती और कपड़े धोने का, और साबुन यूज़ करती हूँ तो फिर सर्फ़ यूज़ नहीं करती हूँ, कपड़ों को ऐसे ही गला देती हूँ, बाद में फिर साबुन से जो है धो लेती हूँ। लेकिन कपड़े इतने ज़्यादा गंदे होते नहीं हैं कि सर्फ़ और साबुन दोनों ही यूज़ करने पड़े, तो मैं जो है सर्फ़ में गला करके फिर ब्रश से थोड़ा सा रगड़ देती हूँ और बिल्कुल ही साफ़ हो जाते हैं।
तो बस आज ज़्यादा कपड़े हैं नहीं क्योंकि आज है बुधवार, रोज़ाना कपड़े धुलते ही हैं और कल भी धुले थे तो आज इतने ही हो पाए। और जैसे कि कल गुरुवार है तो कल मैं धोऊंगी नहीं, तो परसों काफ़ी कपड़े हो जाएंगे। तो ये वाली चीज़ होती है। और जब बेडशीट वगैरह धोनी होती है तो उसको तो मैं, या चादर तकिया के कवर वगैरह तो मैं मशीन से धोती हूँ, वॉशिंग मशीन से, क्योंकि वॉशिंग मशीन में ये फ़ायदा होता है क्योंकि कपड़े फिर काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं और सुखाने के लिए जो कम है, मेरी जो बालकनी है वो छोटी सी है तो उसी में ही मैं कपड़े सुखा सकती हूँ। तो फिर बेडशीट है, चादर है और जो हमारे पहनने के कपड़े हो जाते हैं ये सब, तो उसमें इतनी स्पेस नहीं रहता है। अब वॉशिंग मशीन में क्या अच्छे से निचुड़ जाते हैं तो फिर वो फटाफट से सूख जाते हैं, इसीलिए जो बड़े-बड़े कपड़े होते हैं मैं उसमें धो लेती हूँ। और वैसे जो रोज़मर्रा के पहनने के होते हैं उनको तो मैं हाथ से ही धोती हूँ, क्योंकि इन कपड़ों के लिए मतलब क्या ही मशीन लगाओ। उसके बाद में मैं बाथरूम को अच्छे से साफ़ कर दूँगी। अभी टाइम हो रहा है साढ़े सात का और कपड़े मैं सुखाने के लिए आ गई हूँ। अच्छा, कैमरे को मैंने रखा रखा है ड्राइंग रूम में और मैं कपड़े सुखा रही हूँ बालकनी में। तो यहाँ से जब कैमरे से शूट हो रहा है ना तो ऐसा लग रहा है जैसे पता नहीं बाहर कितना अच्छा मौसम होगा, लेकिन इतनी तेज़ धूप है ना साढ़े सात बजे ही, मतलब बहुत ज़्यादा धूप और गर्मी हो रखी है। तो इसीलिए ही मैं कोशिश करती हूँ कि जल्दी से जल्दी सुबह में ही काम ख़त्म कर ले, क्योंकि जैसे जैसे दिन बीतता है और ज़्यादा गर्मी होती चली जाती है। तो गर्मियों में बस यही है। और तो फटाफट से मैं कपड़ों को सुखा लूँगी, ये सूख जाएंगे तो फिर इन पर प्रेस वगैरह करूँगी। खैर वो सारा काम तो दिन भर चलता रहेगा, अभी तो मॉर्निंग की बात हो रही है। तो कपड़े सुखाने के बाद में मैं आ गई हूँ चाय बनाने के लिए, और क्योंकि ब्रेकफास्ट करूँगी मैं तो वो चाय से ही जो है, मतलब चाय के बिना किसके दिन की शुरुआत होती है, है ना। तो ये है गुड़ की चाय, चीनी की चाय नहीं पीती हूँ मैं कभी भी, मैं गुड़ की ही बनाती हूँ। तो बस चाय बन चुकी है, आ जाइए आप भी पी लीजिए, गुड़ की चाय बहुत ही टेस्टी लगती है। तो ये है पराठे और ये है धनिया और कच्ची जो कैरी होती है, अमिया होती है, उसकी चटनी और चाय। तो बस मेरा ब्रेकफास्ट बन चुका है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक अपना ध्यान रखना।